खाबरबाना जनपर से जहां बिशंडा में राजेश्री वालीबॉल प्रतोगुता का दो दिवसी प्रतोगुता के फाइनल मुकाबले में बिशंडा ए ने परक्षा की टीम को पराजित किया बिशंडा कस्पे के आदर सिंटर कॉलेस ग्राउंड पर पूरु प्रधानाचार स्वर्गी राजाराम सिंग चोहान की पुरने स्मति में दो दिवसी बॉलीबॉल प्रतोगुता का आयोजन किया गया जिसमें आज रविवार को दूशे दिन फाइनल मुकाबला बिशंडा ए उम परक्षा की टीम के बीश कड़ा मुकाबला खेरा गया जिसमें बिशंडा एकी टीम ने जीत तर्श किया वहीं विजेता वा उप विजेता को ट्रोफी वा नगद पुरुषकार के साथ नवाजा गया इस मौके पर मुक्ष दिदी के रूप में जैराम चिंग, विशिष दिदी के रूप में राजा भिया सिंग परिहार, प्रवंधक आदर सिंटर कॉलेज बिशंडा सयोजक धरमपाल सिंग, जगतपाल सिंग, वहीं संचालन का कारिभार, डॉक्टर इंदर वीर सिंग, वीर वालवाल तूनामेंट जो इस मुनित में हुआ है, अमारे फ़ांडर प्रधानाचार थे, राजराम सिंगी चवहान साथ, उन्ही के पुनित में वालीवाल तूनामेंट का आयोजिन करा है यह दो दिनों का मैच हुआ है तीम है कि में आई थी इसमें चत्रीश गर्ड रिवा सतना चित्र कोट इलहाबाद और रायवरेली फातेपूर्ट पर्चा गोईरा बानडा विसंडा आज जो फाइनल मैच हुआ है किन किन के बीच में हुआ है और फाइनल मैच आज आज आदर इंडर कॉलिज विशंड़ और पर्चा के मत दिखेला गया जिस में बिजेता टीम है और उनुप विशंड़ परच्षा और आज क्सरा करकर्करम के मुख अतित्म होदे काह ने है हमारे समापन के मुखित अतितम होदे शरी जैराम सिंह जी बच्छे उगाक जो है श्री राजाराशिंग चाहं जो यहां के प्रदानाचार थे और किया कईते हैं यहां के फाउंडर थे उनहीं के इसमें एक तूर्णमेंट जो है दो दिनों का हुआ, आयो जित हुआ है तूर्णमेंटरे फाइनल मैच किसके किसके वी चुँए लिए? पिछले दस वर्शों से टोर्नामेंट यहां का बंद हो गया था किनी कारणबस क्या मंदा अब यह ब्यवस्था नहीं हो पाया थी इस कारण से जो है नहीं हो पाया और यह फिर अब चालू हो गया है अब यह चलता रहेगा था क्या नहीं हो पाया किस प्रकार कारकम का उजन हुआ है बहुत अच्छा कारकम आया जो दुगा किली तुखली हो गई यह बहुत प्रतिक्षित तूनामेंट था यह हुरीime टोडा में हो और आज पूरि अर्मान पूरे हो गया बहुत अच्छा किंके इसमक्रत में कारकम किस में तुखली राज़ाराम सींच जोहार राज़ा время चाहर है फांडोंडर प्रिंस्पल रहे ह। क्या नमस्वाल राभाय करकम करकेμα